hello student, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम प्री बोर्ड परीक्षा 2022 के आपके जो कि लेखाशास्त्र विषय है आपका कक्षा बारहवीं के छात्रों का, हम उसके विषय का संपूर्ण सॉल्यूशन आपको देने वाले हैं अकाउंट का। तो आपको वीडियो के लास्ट तक बने रहना है। आपका प्री बोर्ड का जो पेपर है अभी कक्षा बारहवीं के छात्रों का, तो फ्रंट पेज मैंने यहाँ पे दिखा दिया है, आप क्वेश्चन को मिला लीजिएगा। इसी प्रकार आपका पेपर होगा, तो सभी क्वेश्चंस के आपको सॉल्यूशन इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो जिसने भी अन्य सब्जेक्ट के सॉल्यूशन नहीं देखे हैं वो चैनल प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। सभी सॉल्यूशन चैनल पर अपलोड कर दिए गए हैं। देखिए आपका पेपर कुछ इस प्रकार से होगा। सभी प्रश्नों के उत्तर हम आगे देख लेते हैं। देखिए यहाँ से हम देखेंगे सभी प्रश्नों का उत्तर कक्षा बारहवीं अकाउंट के जो आपके पेपर है प्री बोर्ड का, उसका सभी क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर मिलने वाला है। देखिए पहला क्वेश्चन है आपका प्रश्न क्रमांक एक के उत्तर, तो आपके ऑब्जेक्टिव के उत्तर पहले का हो जाएगा पूंजीगत प्राप्ति, दूसरे का भी पूंजीगत प्राप्ति, दोनों में एक ही ऑप्शन सही है, पूंजीगत प्राप्ति पूंजीगत प्राप्ति। थर्ड वाले का लाभ हो जाएगा, फोर्थ का आपका दोनों में से कोई नहीं हो जाएगा, और अगला हो जाएगा आपका बिक्री व्यय, इसका फिफ्थ वाले का आंसर हो जाएगा, सिक्स का आंसर हो जाएगा विविध देनदार। तो इस प्रकार से आपके पाँच नंबर ये आगे के कंप्लीट हो जाते हैं, प्रश्न क्रमांक एक कंप्लीट। अगला क्वेश्चन है आपका प्रश्न क्रमांक दो के उत्तर आपको यहाँ पर खाली स्थान भरने थे, तो पहले का आंसर व्यवसाय हो जाएगा, पहले खाली स्थान में व्यवसाय भर देंगे, दूसरे में पुराने साझेदारों, थर्ड आपका यहाँ पे आंसर हो जाता है पूंजीगत, थर्ड वाले खाली स्थान में पूंजीगत राइट आंसर आ जाएगा। अगला है आपका इसके बाद संचित, इसमें फोर्थ वाले में आ जाएगा, और फाइव में आ जाएगा आपका लंबवत विश्लेषण, और सिक्स में अंतरिम लाभांश। तो इस प्रकार से आपके रिक्त स्थान भी कंप्लीट हो जाते हैं, और लास्ट में बचा एक सेवन नंबर अंशधारियों, इसमें आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न क्रमांक तीन के उत्तर यहाँ पे दिए गए हैं। देखिए तो यहाँ पे पहले का आंसर हो जाएगा साझेदार का ऋण, सही जोड़ियाँ हम देख रहे हैं, साझेदार बन सकते हैं तृतीय पक्ष, इस प्रकार से आपके सही जोड़ी यहाँ पे कंप्लीट होती जा रही हैं। और फोर्थ का हो जाएगा आपका निजी संपत्ति, पांचवे का आंसर हो जाएगा कंपनी की आधारशिला, और छठे का आंसर आपका हो जाता है आनुपातिक आवंटन। देखिए यहाँ तक हमारे आंसर कंप्लीट हो जाते हैं। अब हम देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक चार के उत्तर। आपको यहाँ एक वाक्य में उत्तर लिखना है, तो इसी प्रकार से लिखना है जैसे मैंने यहाँ पर लिखी है। आपको लाल पेन का यूज नहीं करना है, मैंने यहाँ पे अंडरलाइन कर दिया है जो उसका मेन पार्ट है, आंसर है। तो पेशेवर व्यक्ति अपना हिसाब किताब रोकड़ पद्धति से रखते हैं, तो यहाँ पर रोकड़ पद्धति इसमें आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे भरित औसत विधि के बारे में आपको लिखना था, तो इस प्रकार आप इसका आंसर लिख देंगे सेकंड का एक वाक्य के उत्तर वाले में। थर्ड वाले का हो जाएगा नए साझेदार के द्वारा ख्याति राशि लाभ में हिस्सा पाने के लिए की जाती है, तो नए साझेदार द्वारा ख्याति राशि क्यों अदा की जाती है, तो वो लाभ में हिस्सा पाने के लिए की जाती है, तो इस प्रकार आप इसका आंसर लिख देंगे। अगला क्वेश्चन है वे ऋण पत्र जो अंशों में बदले जा सकते हैं क्या कहलाते हैं, तो वो परिवर्तनीय ऋण पत्र कहलाते हैं। फोर वाले का आंसर आपका हो जाएगा परिवर्तनीय ऋण पत्र।
ऋण पत्रों पर ब्याज के भुगतान की अवधि कितनी होती है? तो वो छः माह होती है। यहाँ पे आंसर आपको दिख रहा होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, समविच्छेद बिंदु पर कुल लागत कुल बिक्री के बराबर मानी जाती है। तो इसका आंसर है यहाँ पे समविच्छेद बिंदु। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था आपका, किस बिंदु पर कुल लागत कुल बिक्री के बराबर मानी जाती है? तो समविच्छेद बिंदु इसका आंसर हो जाएगा। अगला है आपका, वित्तीय विवरणों का आलोचनात्मक मूल्यांकन खालिस्तान कहलाता है, क्या कहलाता है? तो वो वित्तीय विश्लेषण कहलाता है। यहाँ पे आंसर दिया गया है। आपके सभी ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाते हैं यहाँ तक। अब हम सत्य असत्य देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच के उत्तर, पहला वाला आपका सत्य हो जाएगा, दूसरा असत्य है, थर्ड थर्ड सत्य है आपका, फोर्थ भी सत्य है, इसके बाद आपका फिफ्थ जो है वो असत्य हो जाएगा और इसके बाद सिक्स है वो सत्य हो जाएगा। तो इस प्रकार आपके सत्य असत्य भी कंप्लीट हो जाते हैं। अब हम देख लेते हैं आगे के क्वेश्चन आंसर। यहाँ पर प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर दिया गया है आपको। तो इसी प्रकार से आपको साझेदारी संलेख से क्या आशा है, ये क्वेश्चन था। तो यहाँ तक आपको साझेदारी संलेख का आंसर यहाँ से यहाँ तक लिख लेना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक आठ का उत्तर देख लेते हैं। देखिए, प्रच्छन्न ख्याति से क्या आशा है, तो यहाँ पे आंसर इसका दिया गया है, कंप्लीट आंसर है। तो आपको इसी प्रकार से अपनी कॉपी में लिख देना है ताकि आपका कोई भी अंक ना कटे। तो जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और अदर सब्जेक्ट के सॉल्यूशन चैनल पर अपलोड कर दिए गए हैं, आप उन्हें भी जा करके देख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ का उत्तर है आपका, साझेदारी की फर्म से निवृत्ति से, फर्म की निवृत्ति से क्या आशा है, यहाँ पे आपको ये समझाना था। तो यहाँ तक आपका आंसर यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रश्न क्रमांक दस का उत्तर यहाँ पे दिया जा रहा है आपको। तो यहाँ पे फर्म के आकस्मिक समापन से क्या आशा है, क्वेश्चन इस प्रकार से था। तो यहाँ पे इसका आंसर नीचे आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ तक आप इसका आंसर लिख देंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक ग्यारह का उत्तर यहाँ पे दिया गया है। कंपनी को परिभाषित करना था आपको इस क्वेश्चन में, तो यहाँ पे कंपनी की परिभाषा दी गई है, तो इस प्रकार से आप लिख लेंगे। प्रश्न क्रमांक बारह के अथवा वाले का आंसर हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो इस प्रकार से अंश हरण से क्या आशा है, यहाँ पे क्वेश्चन ये था अंश हरण से क्या आशा है, तो यहाँ पे आंसर आप लिख लेंगे। ये आपका कंप्लीट आंसर यहाँ पे हो जाता है। अगला क्वेश्चन था आपका, ऋण पत्र क्यों निगमित किए जाते हैं, क्यों निर्गमित किए जाते हैं, तो अथवा वाले का आंसर तेरह नंबर के क्वेश्चन का हम देख रहे हैं। तो आप यहाँ पे कुछ कारण लिख देंगे कि ऋण पत्र क्यों निर्गमित किए जाते हैं।
प्रश्न क्रमांक चौदह का उत्तर है यहाँ पे, वित्तीय विवरणों के विश्लेषण से क्या आशा है? तो यहाँ पे यहाँ तक इसका आंसर पूरा कंप्लीट हो जाता है। आगे क्वेश्चन लिखा है, फिर इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक पूरा कंप्लीट लिख लीजिएगा, पूरे अंक मिलेंगे। प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर दिया गया है, यहाँ पे क्वेश्चन था आपका ऋण समता अनुपात क्या है? तो अथवा वाले का आंसर है प्रश्न क्रमांक पंद्रह का ऋण समता अनुपात। तो यहाँ तक आप इसका आंसर लिख लेंगे। प्रश्न क्रमांक सोलह का उत्तर यहाँ पे अंतर आपसे पूछा था, आय व्यय खाता एवं प्राप्ति भुगतान खाता में अंतर। तो यहाँ पे कुछ अंतर आधार के आधार पर अंतर दिए गए हैं, तो यहाँ पे आप इसी प्रकार से लिख लेंगे। कोई चार अंतर आपको यहाँ पे बताए गए हैं, तीन अंक का क्वेश्चन है तो आप चार ही लिख देंगे। प्रश्न क्रमांक सत्रह का अथवा वाली का आंसर यहाँ पे दिया जा रहा है। देखिए तो फर्म का विघटन और साझा साझेदारी का विघटन, इसमें अंतर आपको यहाँ पे दिया गया है। पांच अंतर लिखे हैं, आप चार अंतर जरूर लिख देंगे ताकि आपका कोई भी अंक कटने के चांस ना रहें और आपको पूरे अंक मिलें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक अठारह है। देखिए यहाँ पे आपको अंतर इसमें भी है, समता या साधारण अंश और पूर्वाधिकार या अधिमान अंश अथवा वाले का आंसर है ये आपका। इसमें अंतर आपसे पूछ रहा था तो यहाँ पे अंतर दिए गए हैं। यहाँ पे देख लीजिए प्रश्न क्रमांक उन्नीस का उत्तर आपको दिख रहा होगा। वित्तीय विवरण की सीमाएं आपको लिखनी थी, कोई तीन सीमाएं यहाँ पे लिखी हुई हैं, तो तीन अंक का ही क्वेश्चन है, तो आपको तीनों सीमाएं अच्छी तरीके से लिख देनी है। प्रश्न क्रमांक तेईस का उत्तर यहाँ पे दिया गया है आपको, तो रोकड़ प्रवाह विवरण से क्या आशा है, तो आप इसे भी अच्छी तरीके से इसी प्रकार अपनी कॉपी में लिख देंगे। तो यहाँ तक हमारे इस क्वेश्चन के आंसर हो चुके हैं। तेईस का आगे ये भी है रोकड़ प्रवाह विवरण बनाने के प्रमुख उद्देश्य, साथ ही आपको इसी क्वेश्चन में पूछ रहा था, तो यहाँ पे आप इस प्रकार से रोकड़ प्रवाह विवरण को बनाने के उद्देश्य लिख सकते हैं। तो यहाँ तक आपके पेपर का सॉल्यूशन कंप्लीट हो जाता है। तो जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर दीजिए, और जितने भी क्वेश्चन आपके रह गए हैं वो जल्दी ही अगले वीडियो में हम आपको provide करा देंगे। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।